बुथवार को पूरे देश सहीद भिलाई शहर में भी भाय दूज का तेवहार शद्धा पुर्वक मनाया गया इसी कड़ी में वाड 21 धांचा भवन में भी उत्तर भारती महिलाउं द्वारा एकत्र होकर इस तेवहार को मनाते हुए गोधन कूटा गया एवं अपने भायों क को लंबी उम्रिक की कामना की गई दिपावली के तीसरे दिन पूरे भारत वर्ष में भाय दूज का तेवहार बहनों द्वारा मनाया गया इस तेवहार को उत्तर भारत में अनोखे धंग से मनाने की परंपरा रही है इसी परंपरा का निर्वहन करते हुए नगरपालिक नि इसके परंपने भाई को कोशने की रस्म अधा की तत पाशंड जिस जुबार से उन्होंने भाय को कोशा उस पर कानटे से प्रहार कर खुद को घायल भिकिया और फिर उसी जुबान से अपने भाई के दुश्मनों को बद्दुआ देते हुए गोधन में सांकेतिक। तौर दुश्मनों की कुटाई की अपस्तित हुई सभी महिलाओं ने अपने भाईयों की लंबी उम्र की कामना की और भाईया दूज पर हुए इस अनोखे कार्पकम की जानकारी भी ग्रेंड एसीन निउस्टीम को उपलब्द कराई अपस्तित है अज भाई के सलामती के लिए हम लोग भाई को सरापते हैं भाई को अशिरबाद देते हैं दूगा देते हैं जिसको भाई मेरा लंबी आयू तक जीए ब्ydd भाई के भाई दूज मनाते हैं दंदी आयू के लिए भाई के प्राद्मा करते हैं यसे आधियों से परंपार आ énorme काई किये यह अद लोग भी भी किये है 5 मेंड बहे नुक Чुली में जाती है भाई के मिठाई में गोथ के बजरी खिलाती है कि भाई हमारा बजर रहे अच्छे रहे लंबा याई तक ले जी है तब हम लोग अपना भाई के यहां पर आपके देज दुनिया के भाईया अबाद रहो सब बहीं आपाद रहो उसके बाद उपस्तित महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर लगा कर इस्तेवहार की बथाईयां दी कारक्रम के अंत में कूटे गए गोधन में से प्रसाद स्वरुख चना और नारियल को निकाल कर सभी बहनों ने अपने घर की तरफ प्रस्थान किया Grand ASEAN News के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट